हेलो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो। आज के वीडियो में हम करेंगे एक practice set जो आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट होगा, जो आपकी तैयारी को इम्प्रूव करेगा। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, बुद्ध को प्रबोध कहाँ प्राप्त हुआ था? ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ था बुद्ध को? तो इसका आंसर क्या होगा? A Sarnath, B Bodh Gaya, C Kapilavastu और डी राजगृह। तो कहाँ हुआ था बौद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो इसका आंसर होगा बोध गया में। आंसर क्या है? बी है। तो कहाँ ज्ञान प्राप्त हुआ था बौद्ध को? ये बोध गया में प्राप्त हुआ था। और उन्होंने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? सारनाथ में दिया था। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, बहुत से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। दोस्तों अपनी तैयारी को इम्प्रूव करते रहिए और मॉक टेस्ट देते रहिए। तो लास्ट में आप बताना कि आपने कितना स्कोर प्राप्त किया है, कमेंट करके जरूर बताइए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पानीपत की पहली लड़ाई में बाबर ने किसको हराया था? तो पानीपत की पहली लड़ाई किनके बीच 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 में हुई थी? जो पहली लड़ाई है पानीपत की वो बाबर और किनके बीच में हुई थी? A Sikandar Lodi, B Ibrahim Lodi, C Rana Sanga और डी शेर शाह। तो किनके बीच हुई थी या किसको हराया था बाबर ने? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा इब्राहिम लोदी, जो कि आंसर भी सही है। तो किन किन के बीच में हुई थी? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुई थी। पानीपत के तीनों युद्ध हमें याद होने चाहिए, इनका सन याद होना चाहिए, इनकी डेट याद होनी चाहिए, एग्जैक्ट डेट पूछता एग्जामिनर। तो पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई थी? 21 अप्रैल 1526 में हुई थी। और किन के बीच हुई थी? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुई थी। और ऐसे ही पानीपत की दूसरी लड़ाई 15 नवंबर 1556 को हेमचंद्र विक्रमादित्य, जिसको हेमू भी बोलते हैं, और अकबर की सेना के बीच में हुई थी। किसके बीच हुई थी? हेमू और अकबर की सेना के बीच में हुई थी। कब हुई थी? 1556 में हुई थी। द्वितीय युद्ध हुआ था। और तृतीय युद्ध जो हुआ था वो किसके बीच में हुआ था? अहमद शाह अब्दाली व मराठों के बीच में हुआ था। और कब हुआ था? 14 जनवरी 1761 में हुआ था। ये सन आपको याद होना चाहिए। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा, भारत का अंतरिक्ष रॉकेट लॉन्चिंग केंद्र कहाँ है? तो स्पेस रॉकेट लॉन्चिंग केंद्र कहाँ है? तो A Wheeler Island, B Hassan, Sriharikota और डी पोर्ट ब्लेयर। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा श्रीहरिकोटा में। जो आंसर करेक्ट होगा वो है सी। कहाँ है? श्रीहरिकोटा में है। और इसका नाम क्या है इस केंद्र का? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है?
ए 26 दिसंबर, बी 26 नवंबर, सी 24 नवंबर और डी 24 दिसंबर। तो कब मनाया जाता है राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ये होगा 24 दिसंबर। आंसर क्या होगा? डी, जो कि है 24 दिसंबर को। और इसकी थीम क्या थी 2022 की? निष्पक्ष डिजिटल वित्त। क्या थी? निष्पक्ष डिजिटल वित्त, फेयर डिजिटल फाइनेंस। और विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? ये तो राष्ट्रीय था, अब विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 15 मार्च को। कब मनाया जाता है? 15 मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना कब हुई थी? तो डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई थी? Nineteen forty eight, nineteen fifty five, nineteen forty six, nineteen forty five, nineteen forty six और 1947। तो कब हुई थी? क्या होगा इसका आंसर? ए 1948, बी 1945 और सी 1946 और डी 1946 सेवन। तो इसका आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है 1948 में। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई थी? 1948 में हुई थी। डब्ल्यू एच ओ की फुल फॉर्म क्या है? World health organisation. क्या है डब्ल्यू एच ओ की full form? World health organisation. ये भी पूछा जाता है, फुल फॉर्म से रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। और इसका मुख्यालय कहाँ है? तो डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? ये जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। कहाँ है? जिनेवा में है। और इसके सदस्य देश कितने हैं? कितने हैं डब्ल्यू एच ओ के सदस्य देश? ये है 194 इसके सदस्य देश है। और इसके अभी वर्तमान महानिदेशक कौन है? टेड्रोस एडहोनम। कौन है? टेड्रोस एडहोनम इस डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक है वर्तमान में। कब हुई थी इसकी स्थापना? 1948 में हुई थी। क्या है डब्ल्यू एच ओ की full form? World health organisation है। मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। सब याद होना चाहिए। नेक्स्ट है, जहांगीर के दरबार में ब्रिटिश शासक जेम्स प्रथम का राजदूत कौन था? तो कौन था राजदूत जो जहांगीर के दरबार में आया था? ब्रिटिश शासक जेम्स प्रथम का राजदूत कौन था? कौन था? Option A Ralph Finch, B Peter Della Valle और सी एडवर्ड टेरी और डी विलियम हॉकिंस। तो कौन था इसका राजदूत? क्या होगा इसका आंसर? सिक्स का आंसर होगा डी, जो कि है विलियम हॉकिंस। कौन है? विलियम हॉकिंस था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में सबसे कम उम्र के अध्यक्ष कौन रहे? तो ये अध्यक्ष से रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो कौन रहे थे? A Maulana Mohammad Ali, B Maulana Abul Kalam Azad, C Vallabh Bhai Patel और डी सुभाष चंद्र बोस। तो कौन रहे थे सबसे कम उम्र के अध्यक्ष? कौन थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के? कौन थे? तो इसका आंसर क्या होगा? मौलाना अबुल कलाम आजाद, जो कि बी आंसर करेक्ट है। कौन है? मौलाना अबुल कलाम आजाद। और ये सबसे अधिक समय तक भी रहे थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे ज्यादा समय तक अध्यक्ष पद पर रहने वाले कौन थे? यही थे मौलाना अबुल कलाम आजाद। सबसे कम उम्र के और सबसे अधिक समय तक यही रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिल्ली सुल्तान ने राज्य की सहायता के लिए नहर सिंचाई व्यवस्था का प्रारंभ किया? तो नहर सिंचाई व्यवस्था का प्रारंभ किसने किया था? तो A Razia Sultan, B Alauddin Khilji, C Ghiyasuddin Tughlaq और डी सिकंदर लोदी। तो इसका आंसर क्या होगा? तो नहरों का और नहरी सिंचाई व्यवस्था का प्रारंभ किसने किया था? तो इसका आंसर होगा वो है सी गयासुद्दीन तुगलक। किन्होंने किया था? गयासुद्दीन तुगलक ने किया था। और इन्होंने क्या किया था? तुगलक वंश की स्थापना की थी। और ये शासन कब तक किया था इन्होंने? दिल्ली की सल्तनत पर शासन कब से कब, कब से कब तक किया? तो ये 1320 से 1325 तक इन्होंने दिल्ली की सल्तनत पर शासन किया था। और इन्होंने तुगलक राजवंश की स्थापना भी की थी। और इन्होंने क्या क्या निर्माण करवाया? इन्होंने किलों, पुलों और नहरों का भी निर्माण करवाया था। किन्होंने? गयासुद्दीन तुगलक ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर के आंतरिक अंगों का परीक्षण किस उपकरण द्वारा किया जाता है? तो जो शरीर के अंदर के जो है आंतरिक अंग है उनका परीक्षण किस तकनीक के द्वारा किया जाता है या किस उपकरण के द्वारा किया जाता है? ए इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी के द्वारा, बी एंडोस्कोप के द्वारा, सी स्टेरियोस्कोप के द्वारा या डी माइक्रोस्कोप के द्वारा। तो किस तकनीक के द्वारा या किस उपकरण से किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा वो है बी, जो कि है एंडोस्कोप के द्वारा। और इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी क्या होता है? जिसे हृदय की समस्याओं का पता लगाने में इसका उपयोग किया जाता है। किसका? एंडोकार्डियोग्राफी। कार्डियोग्राफी से याद होना चाहिए, एंडोग्राफी कार्डियोग्राफी किस, इसका क्या काम होता है? हृदय की समस्याओं का पता लगाने में इस उपकरण का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, अविक्षुब्ध वस्तुओं के स्थिर रहने या समान वेग से गति करते रहने की प्रवृत्ति को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? ए जड़त्व, बी संवेग, सी बल और डी ऊर्जा। तो क्या कहा जाता है? इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ए, जो कि है जड़त्व। तो जड़त्व का नियम क्या होता है कि एक पिंड अपने वेग और दिशा में तब तक बना रहता है जब तक कि उसके ऊपर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए। तो क्या है ये जड़त्व का नियम क्या कहता है कि एक पिंड अपने वेग और दिशा को तब तक बनाए रखेगा जब तक कि उसकी गति और दिशा में कोई बाह्य बल उस पर ना कार्य करे। नेक्स्ट है, मुद्रास्फीति कैसे नियंत्रित की जा सकती है? तो मुद्रास्फीति कैसे नियंत्रित किया जा सकता है? ए मजदूरी में वृद्धि करके, कराधान में ह्रास करके, लोक व्यय में कमी करके या रुपए को और महंगा करके। तो मुद्रास्फीति को कैसे कम किया जा सकता है? इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा सी, जो कि है लोक व्यय में कमी करके। अब मुद्रास्फीति क्या होती है? जब मांग और आपूर्ति में असंतुलन होता है, मांग बढ़ जाती है और आपूर्ति कम होती है, तो वस्तुएं और सेवाओं की कीमतें बढ़ जाती है। तो कीमतों की इस वृद्धि को ही हम मुद्रास्फीति कहते हैं।
नेक्स्ट देखते हैं, अब है बुक से रिलेटेड क्वेश्चन है। बुक से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। तो चर्चित किताब हेमलेट किसके द्वारा लिखी गई थी? तो जो हेमलेट है उसके लेखक कौन है या किसके द्वारा लिखी गई है? A William Shakespeare, B Arthur Koestler, C George Bernard Shaw या डी माइकल एंडरसन। तो इसका आंसर क्या होगा? क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा विलियम शेक्सपियर। कौन है इस बुक के लेखक? वो है विलियम शेक्सपियर। कौन सी बुक है? हेमलेट बुक है, विलियम शेक्सपियर की है। नेक्स्ट है, प्रथम विश्व युद्ध के समय किसको रिक्रूटिंग सर्जेंट कहा गया है? किसका है रिक्रूटिंग सर्जेंट उपनाम किसको दिया गया था या किसको कहा गया था? A Vallabh Bhai Patel, B Jawaharlal Nehru, C Mahatma Gandhi और डी सरोजनी नायडू। तो किसको कहा गया था रिक्रूटिंग सर्जेंट, किसको कहा गया था? तो इसका आंसर होगा महात्मा गांधी, जो कि हमारा सी आंसर करेक्ट है। इनको कहा गया था, महात्मा गांधी जी को कहा गया था। और महात्मा गांधी जी के उपनाम और कौन कौन से थे? मोहन भी उनका उपनाम था। उसके बाद में मास्टर गांधी, बापू और राष्ट्रपिता के नाम से भी ये जाने जाते हैं। कौन? महात्मा गांधी। नेक्स्ट है, ट्यूलिप फेस्टिवल कहाँ पर आयोजित किया गया? तो ट्यूलिप फेस्टिवल कहाँ पर आयोजित किया जाता है? फेस्टिवल से रिलेटेड क्वेश्चन भी एग्जाम में आते हैं। A Jammu Kashmir, B Himachal Pradesh, C Uttarakhand, D Paschim Bengal. तो ट्यूलिप फेस्टिवल कहाँ आयोजित किया गया? तो इसका आंसर होगा ए, जो कि है जम्मू कश्मीर में। कहाँ? जम्मू कश्मीर में ट्यूलिप फेस्टिवल का आयोजन किया गया। और कौन से है जम्मू कश्मीर के फेस्टिवल जो इम्पोर्टेंट है? हेमिस महोत्सव, कांचोत उत्सव, शिकारा महोत्सव और गुरेज महोत्सव। जो कांचोत इम्पोर्टेंट है और हेमिस महोत्सव और ट्यूलिप फेस्टिवल ये जम्मू कश्मीर के है। नेक्स्ट है, भारत की किस नदी पर सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज तैयार किया जा रहा है? तो सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज तैयार कहाँ किया जा रहा है? ए चिनाब नदी पर, बी झेलम नदी पर, सी ब्रह्मपुत्र नदी पर और डी गोदावरी नदी पर। तो कौन सी नदी पर तैयार किया जा रहा है भारत का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज? तो इसका आंसर होगा ए, जो कि है चिनाब नदी और ये जम्मू कश्मीर में बनाया जा रहा है। नेक्स्ट है, देश की तीसरी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन किन दो शहरों के बीच शुरू हुई है? जो वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन है, जो वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन है वो तीसरी जो है वो किन किन देशों के बीच में चलाई जा रही है, शुरू हुई है? ए गांधीनगर और मुंबई सेंट्रल, बी वाराणसी से नई दिल्ली, सी दिल्ली से हिमाचल प्रदेश और डी नई दिल्ली से श्री वैष्णो देवी। तो कौन से दो शहरों के बीच शुरू हुई है? इसका आंसर होगा ए, जो कि है गांधीनगर से मुंबई सेंट्रल के बीच में ये शुरू हुई है। कौन से नंबर की है? तीसरे नंबर की है, वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन है।
ये सेमी हाई स्पीड ट्रेन है। कैसी है? सेमी हाई स्पीड ट्रेन है। और जो पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन है वो कब शुरू हुई थी? 18 फरवरी 2019 को शुरू हुई थी। और कौन से दो शहरों के बीच में? वाराणसी और नई दिल्ली के बीच में इसकी शुरुआत की गई थी। कौन सी पहली ट्रेन की? और तीसरी कौन सी है? गांधीनगर से मुंबई सेंट्रल, इन दो दो शहरों के बीच में शुरू हुई है। नेक्स्ट है, नोबेल पुरस्कार से रिलेटेड है, ये भी पूछा जाता है एग्जाम में। नोबेल पुरस्कार को कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? सबको पता होना चाहिए कितने क्षेत्रों में दिया जाता है। छह, पांच, चार और सात। तो कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? ये छह क्षेत्रों में दिया जाता है। कौन कौन से छह क्षेत्र है? चिकित्सा, भौतिकी, रसायन, साहित्य, शांति और अर्थशास्त्र। कौन कौन से है? चिकित्सा, भौतिकी, रसायन, साहित्य, शांति और अर्थशास्त्र। और ये किसकी याद में दिया जाता है? ये अल्फ्रेड नोबल बर्नार्ड की याद में दिया जाता है। इनको ये क्यों दिया जाता है? इन्होंने कौन सी खोज की थी? इन्होंने डायनामाइट की खोज की थी और कब की थी? 1867 में की थी। किन्होंने? अल्फ्रेड नोबल बर्नार्ड नोबल ने की थी। और इसकी शुरुआत कब हुई? ट्वेंटी नाइन जून 1900 को नोबेल फाउंडेशन की स्थापना हुई थी और 1901 से ये दिया जाने लगा था नोबेल पुरस्कार। और नोबेल पुरस्कार कौन कौन देता है? दो दो फाउंडेशन देते हैं। The Royal Swedish Academy of Science देती है, जो पांच क्षेत्रों में देती है, जो चिकित्सा, भौतिकी, रसायन, साहित्य और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में देती है। और जो नॉर्वे की समिति है, नॉर्वेजियन नोबेल समिति, ये शांति के क्षेत्र में देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व का सबसे बड़ा सफारी पार्क किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो विश्व का सबसे बड़ा जो सफारी पार्क है वो किस राज्य में स्थापित किया गया है? A Haryana, B Rajasthan, C Madhya Pradesh और डी उत्तर प्रदेश। तो किस राज्य में स्थापित किया गया है विश्व का सबसे बड़ा सफारी पार्क कहाँ बनाया गया है? तो ये इसका आंसर होगा ए हरियाणा में ये स्थापित किया गया है। और हरियाणा के जो है गवर्नर जो है, राज्यपाल कौन है? बंडारू दत्तात्रेय है। कौन है? बंडारू दत्तात्रेय है। राजधानी कौन सी है हरियाणा की? ये चंडीगढ़ है। और मुख्यमंत्री कौन है? मनोहर लाल खट्टर जी है। नेक्स्ट देखते हैं, टिहरी बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो टिहरी बांध किस नदी पर बनाया गया है? ए गंगा नदी, बी दामोदर नदी, सी सतलज नदी और डी भागीरथी नदी। तो किस नदी पर बनाया गया है टिहरी बांध? क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा भागीरथी नदी, जो कि है डी करेक्ट आंसर होगा इसका। कौन सी नदी पर बनाया गया है टिहरी बांध? ये भागीरथी नदी पर बनाया गया है और ये भारत का सबसे ऊंचा बांध है। कैसा बांध है? सबसे ऊंचा बांध है। कौन सा टिहरी बांध है? भागीरथी नदी पर है और कौन से राज्य में है? ये उत्तराखंड राज्य में बनाया गया है।
नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों को किस देश के संविधान से लिया गया है? तो जो ये स्रोत है भारतीय संविधान के, ये भी एग्जाम में आते हैं। तो जो मौलिक अधिकार है वो कौन से देश के संविधान से लिया गया है? याद होना चाहिए, ए रूस, बी ब्रिटेन, सी अमेरिका या इनमें से कोई नहीं। तो कौन से देश से लिया है? ये अमेरिका से लिया गया है। तो इसका आंसर होगा सी, जो कि है अमेरिका। और अमेरिका से और कौन कौन से लिए गए हैं? वो है न्यायपालिका की स्वतंत्रता अमेरिका से लिया है, न्यायिक पुनराव-, पुनरावलोकन लिया है, उपराष्ट्रपति का पद, संविधान की सर्वोच्चता और वित्तीय आपातकाल। कौन कौन से लिए हैं? वित्तीय आपातकाल, संविधान की सर्वोच्चता, उपराष्ट्रपति का पद, न्यायिक पुनरावलोकन और न्यायपालिका स्वतंत्रता, स्वतंत्रता, न्यायपालिका की स्वतंत्रता और मौलिक अधिकार, ये सब लिए गए हैं अमेरिका के संविधान से। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि है दर्रा से रिलेटेड इंपॉर्टेंट है। दीपू दर्रा कहाँ स्थित है? तो दीपू दर्रा कहाँ स्थित है या कौन से राज्य में है? A Sikkim, B Arunachal Pradesh, C Mizoram और डी कर्नाटक। तो दीपू दर्रा कहाँ है? तो ये है अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में। और अरुणाचल प्रदेश के अन्य कौन कौन से दर्रे हैं? बोमडीला दर्रा, यांगयाप दर्रा, लिखापानी दर्रा, दिफू दर्रा, बुमला दर्रा और दिहांग दर्रा। कौन कौन से हैं? बोमडीला है, यांगयाप है, लिखापानी है, दिफू दर्रा है, बुमला है और दिहांग दर्रा है। इंपॉर्टेंट है सारे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करो या मरो का नारा किसने दिया? तो ये नारा से रिलेटेड क्वेश्चन भी आते हैं। तो करो या मरो का नारा किन्होंने दिया है? ए बी आर अंबेडकर ने, बी जवाहरलाल नेहरू ने, सी महात्मा गांधी जी ने और डी सुभाष चंद्र बोस ने। तो करो और मरो का नारा किन्होंने दिया? तो इसका आंसर होगा महात्मा गांधी जी ने दिया है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? सी है, जो कि महात्मा गांधी जी ने दिया है। और महात्मा गांधी जी ने कौन कौन से नारे दिए हैं? भारत छोड़ो और हे राम, ये भी इनके दो प्रमुख नारे हैं, आते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत जो कि डीपीएसपी है को किस देश के संविधान से लिया गया है? तो नीति निर्देशक जो सिद्धांत है वो किस देश से लिया गया है? ए आयरलैंड, बी रूस और सी अमेरिका और इनमें से कोई नहीं। तो कहाँ से लिया गया है नीति निर्देशक तत्व का जो सिद्धांत है, नीति निर्देशक सिद्धांत कहाँ से लिया गया है? तो इसका आंसर होगा आयरलैंड, जो कि ऑप्शन ए करेक्ट है। और आयरलैंड से क्या क्या लिया है हमारे देश में? राज्यसभा के लिए सदस्यों का नामांकन भी आयरलैंड से लिया है। राष्ट्रपति के निर्वाचन की पद्धति भी आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट है, अग्निशामक यंत्र में कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है? तो कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है? A CO2 gas, O2 gas, N2 gas और H2 gas. तो कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है अग्निशामक में? तो इसका आंसर होगा CO2 gas, जो कि ए करेक्ट है। और CO2 को क्या बोलते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड इसको बोलते हैं। नेक्स्ट है, जो कि लास्ट क्वेश्चन है, संविधान की प्रस्तावना में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा किस शब्द को नहीं जोड़ा गया? तो कौन सा शब्द है जो नहीं जोड़ा गया है? ए प्रभुत्व संपन्न, बी समाजवादी, सी धर्मनिरपेक्ष और डी अखंडता। तो कौन सा नहीं जोड़ा गया है? इसका आंसर होगा ए, जो कि है प्रभुत्व संपन्न। और कौन कौन से शब्द जोड़े गए हैं? इसमें समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता को जोड़ा गया है। बयालीसवें संविधान को लघु संविधान के रूप में भी जाना जाता है। कौन से संविधान के रूप में? लघु संविधान के रूप में भी जाना जाता है। किसको? बयालीसवें संविधान संशोधन कौन सा है? 1976 है। और इस संविधान शब्द के तहत तीन शब्द जोड़े गए, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द को जोड़े गए हैं। थैंक यू दोस्तों, ये आज का हमारा question set था। आपको ये कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं, अपने स्कोर भी बताएं और ऐसे ही सेट हम करते रहेंगे जो हमारे एग्जाम के लिए हेल्पफुल होगा। थैंक यू दोस्तों।